Hi everyone, welcome back to Pam Vlogz. आज का जो वीडियो है इसका टाइटल देखे आपको पता ही लग गया होगा कि आज हम किसके बारे में बात करेंगे। ये जो प्लांट आप देख रहे हैं ये चंपा का प्लांट है। इसकी काफ़ी सारी वैरायटी आती है। मेरे पास दो वैरायटी है इसकी। दो प्लांट मेरे पास सेम वैरायटी के हैं और एक अलग से है। अभी आपको इस वीडियो में मैं शो करूंगी इसकी केयर टिप्स एंड इस पर आप कैसे फ्लावरिंग ला सकते हो। ये प्लांट है जो काफ़ी छोटा है और ये देखिए ये टेराकोटा पॉट में लगा रखा है। ये थोड़ा सा बड़ा है, ये थोड़ा पहले लगाया था मैंने और जो छोटे वाला है वो मैंने रिसेंटली ही लगाया है। एंड इसके बिना एक और है जिस पे अभी फ्लावरिंग स्टार्ट हो चुकी है और पूरे घर में उसकी खुशबू आ रही है, वो भी आपको अभी दिखाती हूँ मैं। वाइट फ्लावर्स वाला है एंड इसको मैंने विंडो के पास रखा हुआ है। जो कोई भी फ्लावरिंग प्लांट है आपके, उन सबको धूप चाहिए। अगर उस पर धूप नहीं आएगी तो उस पर बिल्कुल भी फ्लावरिंग नहीं होगी। सो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिए। एंड जो चंपा के फ्लावर्स होते हैं इनको भी थोड़ी धूप की ज़रूरत होती है। वैसे तो ये इंडोर भी चल जाता है बट इसको धूप की ज़रूरत होती है। एंड ये देखिए बाहर मैंने एक ही पॉट में काफ़ी कलर्स की पर्सलेन जिसको मॉस रोज़ बोलते हैं वो लगाया हुआ है। इसमें नेक्स्ट वीडियो मैं बना रही हूँ उसके बारे में ही। एंड जो ये चंपा के फ्लावर्स होते हैं इनको भी धूप की ज़रूरत होती है, तो इसीलिए मैंने इसको यहाँ पे विंडो के पास रखा हुआ है। तो इसका डिफरेंस आप देख सकते हो, जो अंदर रखे हुए हैं इंडोर जहाँ पे बिल्कुल धूप नहीं पड़ रही है उस पर फ्लावरिंग अभी स्टार्ट नहीं हुई है। बट थोड़ा सा इनका ये भी होता है कि कोई पहले का लगा हुआ है, बट ये चीज़ मैंने इसमें देखी है कि आप इसको अगर धूप में रखेंगे तो जल्दी फ्लावरिंग स्टार्ट होगी एंड जो फ्लावर है वो काफ़ी अच्छी तरह से ज़्यादा से ज़्यादा आएंगे। और अगर आपने अपना इंडोर रखा हुआ है इसको, उस पर आप फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो आप इसको एक दो दिन की धूप लगवाइए। डायरेक्ट धूप में भी नहीं रखिए तो इसकी पत्तियां जलने लग जाएंगी। ये मेरी विंडो है, इसके पास काफ़ी अच्छी धूप आती है डे टाइम में। आप भी अपनी विंडो के पास इसे रख सकते हो, जहाँ पे ज़्यादा डायरेक्ट सन ना आता हो वहाँ पे आप इसको रख सकते हो। थोड़ी सी इस पर डायरेक्ट लाइट पड़ गई थी तो इसकी भी पत्तियाँ थोड़ी सी जल चुकी हैं। ये देखिए इसके फ्लावर्स साइड से वाइट होते हैं और बीच में से येलो। इसमें काफ़ी तरह के कलर वैरायटी भी आती है अलग अलग चंपा के फ्लावर्स में। मेरे पास ये वाली है एंड अगर आपके पास कोई और है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी शेयर कर सकते हैं। सो ये देखिए काफ़ी अच्छी खुशबू आती है इसकी। एंड इसको धूप का ज़रूर ध्यान रखिए और पानी इसमें बिल्कुल भी एक्स्ट्रा नहीं डालना होता है। आप एक मंथ तक कभी इसको पानी नहीं डालेंगे तो भी ये चलता रहेगा। ये सकुलेंट प्लांट है, इसको बिल्कुल भी पानी की ज़रूरत नहीं होती है ज़्यादा। अगर ज़्यादा पानी डालेंगे तो ये बिल्कुल गल जाता है, नीचे से इसकी रूट्स सड़ जाएंगी। और अगर आपको इसकी प्रोपगेशन करनी है तो कोई भी बड़े प्लांट से आप इसकी लाइक चार या तीन इंच की कोई भी एक छोटी सी स्टिक तोड़ लाइए, उस पर कुछ भी देखना नहीं है कि उसमें नोट्स हो या ना हो, कोई भी आप इसकी ब्रांच ऐसे ही लगा सकते हो, उसी में से इसकी ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है। मैंने ये ट्राई किया हुआ है, जो बड़े वाला मेरे पास पड़ा है वो मैंने ऐसे ही लगाया था, किसी के जो लगा हुआ था वहाँ से मैंने तोड़ के इसको लगा दिया और ये इतनी अच्छी ग्रोथ हुई है इसकी। और जो बाकी दो है ये मैं नर्सरी से लेके आई थी। सो, आपको इस वीडियो में कुछ भी हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए and thank you so much for watching. Please subscribe.